वरिष्ठ सामाजिक कार्यकर्ता और कुष्ठ सेवा समिति की सीईओ डॉक्टर शीतल आमटे करजगी ने आज आत्महत्या की है। उन्होंने आनंदवन में अपने निवास पर जहर का इंजेक्शन लगाकर अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली है। उन्हें वरोरा उप जिला अस्पताल ले जाया गया, जहां उन्हें घटनास्थल पर मृत घोषित कर दिया गया। डॉक्टर शीतल आमटे की आत्महत्या का कारण अभी तक समझ में नहीं आया है। कहा जाता है कि उन्होंने आत्महत्या कर ली क्योंकि वह रिश्ते और कुष्ठ सेवा समिति के बीच झगड़े को सहन नहीं कर सकी। कुछ दिनों पहले डॉक्टर शीतल आमटे ने सोशल मीडिया पर महारोगी सेवा समिति के कार्यकर्ताओं और ट्रस्टियों पर लगाए गए आरोपों पर नाराजगी जताते हुए वीडियो साझा किया था, लेकिन दबाव के कारण उन्होंने एक दो घंटे में वीडियो डिलीट कर दिया। लेकिन इसके बाद डॉक्टर विकास आमटे, प्रकाश आमटे, मंदा आमटे और भारती आमटे ने आरोपों से इनकार करते हुए एक पत्र लिखा था। उन्होंने कहा था कि उनका मानसिक स्वास्थ्य बहुत अच्छा नहीं था और उनका इलाज चल रहा था। स्वर्गवासी वरिष्ठ सामाजिक कार्यकर्ता डॉक्टर शीतल आमटे यह बाबा आमटे की पोती थी। शीतल आमटे वर्तमान में आनंदवन की प्रभारी थी। वह बाबा आमटे की तीसरी पीढ़ी का नेतृत्व कर रही थी। पिछले कुछ महीनों से आमटे परिवार में आंतरिक संघर्ष चल रहा है। यह तर्क सामने आ रहा है कि सारे विवाद के केंद्र शीतल थी। ऐसे भी ऐसे उन पर समय समय पर आरोप लगाए गए थे और उसी बीच उनकी आत्महत्या की खबर आज सामने आई है। प्रारंभिक जानकारी में सामने आया है कि उन्होंने जहर का इंजेक्शन लिया। उन्हें वरोरा के एक उप जिला अस्पताल ले जाया गया, लेकिन घटनास्थल पर ही उन्हें मृत घोषित कर दिया गया। कुष्ठ रोगियों के जीवन में खुशी लाने वाले आनंदवन में ही ये दुखद और चौंकाने वाली घटना होने से पूरे परिसर में खलबली मची है।